दोस्तों, जरा सोचिए, क्या हो अगर एक दिन अचानक आपकी मुलाकात आपके हमशक्ल से हो जाए? जी हाँ, यह हमशक्ल कुंभ के मेले में बिछड़ा हुआ आपका कोई भाई ना हो, बल्कि भविष्य से वर्तमान में आए आप खुद हो। वेल, सुनने में बड़ी ही अटपटी सी लगने वाली इसी हैरतअंगेज कहानी पर आधारित है हमारी आज की फिल्म the Adam project. तो आइए जानते हैं भविष्य से वर्तमान के मिलने की अनोखी दास्तां के बारे में। बस इसके लिए बने रहना होगा आपको हमारी वीडियो के अंत तक। दोस्तों, फिल्म की शुरुआत होती है सीधे 2050 के जमाने से, जहां दुनिया अब तक आधुनिक युग का सीना फाड़ कर पहुंच चुकी थी। एक ऐसे दशक में जहां स्पेस में जाना लोगों के लिए मनाली और मसूरी जितना आम था। ऐसे में मूवी के मेन कैरेक्टर एडम से रूबरू करवाया जाता है, जो कि एक स्पेसशिप के थ्रू स्पेस में किसी दुश्मन से जी चुरा कर भाग रहा होता है और इसके पीछे शिकारी कुत्ते की तरह वो स्पेसशिप लगी होती है। इस दौरान एडम को एक गोली भी लग जाती है, मगर वो किसी तरह अपनी जान चुराकर एक लूप होल में छूमंतर हो जाता है और पहुंच जाता है सीधे 2022 में। यहाँ एडम की मुलाकात होती है खुद से, यानी कि 12 साल की उम्र वाले छोटे एडम से, जो कि अक्सर अपने स्कूल में पिटता रहता था और अपनी माँ से भी हमेशा डांट खाता था। और फिर यूं कहे एडम की उसकी माँ ईली से बिल्कुल भी नहीं बनती थी। अगली रात ईली डेट पर जाते समय एडम से खिड़की और दरवाजे बंद करके सोने के लिए कहकर जाती है, मगर बच्चे तो बच्चे हैं, ऐसा कहां मानने वाले हैं। बस वो ईली के जाते ही एडम लग गया वीडियो गेम खेलने। इसी बीच अचानक किसी चीज के गिरने की जोरदार आवाज आती है, लाइट भी चली जाती है और एडम का डॉग हॉकिंस भी जोरों से भौंकने लगता है, जिसकी तफ्तीश करने के लिए जब एडम बाहर निकलता है तो नजारा बेहद अलग होता है, क्योंकि हवाओं का रुख तेज हो चुका होता है। आसमान से ना जाने कहां से चिंगारियां गिरने लगती है, जिसे देख एडम डर जाता है और अपनी सांसें रोक के सीधे पहुंच जाता है अपने डैड के गैराज में, जहां पर उसे एक घायल शख्स दिखता है, जो कोई और नहीं दोस्तों बल्कि एडम होता है। जी हाँ, वही 2050 वाला एडम। वेल तो दोस्तों बड़ी यानी कि 2050 वाले एडम और 2022 वाले छोटे एडम को लेकर कहानी ज्यादा सस्पेंस ना हो और स्टोरी सीधे आपके पल्ले में पड़े, इसलिए यहाँ पर हम 2022 वाले छोटे एडम का नाम एडी रख देते हैं, ताकि आगे आपके दिमाग की भुजिया ना बने। तो दोस्तों एडी को एडम कोई चोर लगता है और वो उस पर बेसबॉल से हमला करने ही वाला होता है कि तभी एडम उससे कहता है कि तुम डरो मत, मैं तुम्हें हार्म नहीं करने वाला। इसके बाद वो मॉम के बाहर जाने के बाद सुनकर घर की तरफ बढ़ता है और जहां वो खाने पीने के सामान से लेकर अपनी मरहम पट्टी की व्यवस्था खुद ही करता है। एडम के घर में घुसते ही सब कुछ तुरंत खोज लेने के अंदाज से एडी काफी शॉक्ड रह जाता है। ऐसा लगता है मानो एडम को घर के चप्पे चप्पे का अंदाजा है। हाल फिलहाल घबराकर जब एडी एडम से कुछ सवाल पूछता है तो उसे मालूम चलता है कि वाकई में ये भाई साहब तो भविष्य से आए हुए हैं, जो किसी ज्योतिष की तरह एडी की कुंडली का सारा खुलासा कर रहे हैं। बेचारा एडी बेहोश होते होते बचा। इसके बाद भविष्य और वर्तमान का एडम यानी कि दोस्तों एडी और एडम जंगल की तरफ बढ़ते हैं, जहां एडम अपनी खराब स्पेसशिप से खुद से ठीक होने वाले ऑटोमेट सेटिंग पर लगाकर वहां से चले जाते हैं। सपनों की दुनिया से हटके असलियत की स्पेसशिप देखकर एडी को अब एडम की हर बात पर यकीन हो गया था और दोनों काफी बातें भी करते हैं। अपनी मां से 36 का आंकड़ा रखने वाले एडी को एडम उनकी रिस्पेक्ट करने को कहता है और समझाता है कि जो चीज अभी उसके पास है वो उसकी कदर करे, वरना आगे बेहद पछताएगा। अगली सुबह एली के ऑफिस जाते ही एडी नाश्ता लेकर एडम के पास पहुंचता है, जहां दोनों मेडिकल स्टोर जाते हैं। दरअसल दोस्तों एडम का घाव काफी गहरा था और इसे भरने के लिए कुछ जरूरी दवाइयों की जरूरत थी। एक तरफ जहां एडम दवाइयां ले रहा होता है, वहीं एडी को साइड में उसके स्कूल के लड़के पीट रहे होते हैं। ये समझ ही नहीं आता कि ये दवाइयां एडम अपने लिए ले रहा है या फिर बाहर पिट रहे बेचारे एडी के लिए। <laughs> हालांकि एडी की जोरदार पिटाई हो जाने के बाद एडम वहां पहुंचकर पहले से टूटे फूटे एडी को उन्हें मारने के लिए बोलता है, जिस पर होश में आकर एडी उन्हें मारने तो जाता है मगर उल्टा उसी का भरता बन जाता है और बेचारा एडी मुंह छुपा कर वहां से भाग निकलता है। एडम को ये सब देखकर अपना बचपन याद आ जाता है और वो उन दोनों को घायल पिक्चर के सनी देओल के अंदाज में खतरनाक धमकी देता है, जो उन बच्चों के समझने के लिए काफी होती है। वही घर पहुंचकर नाराज एडी खुद को एक कमरे में बंद कर लेता है और तभी उसे एडम के बैग में एक फोटो मिलती है जो उसकी बीवी लॉरा की होती है, जिसे मूवी के असली अमरीश पुरी यानी कि विलन माया ने मरवा डाला था। और तो और दोस्तों, मूवी की शुरुआत में जिस शख्स ने एडम पर गोली चलाई थी वो भी माया का ही आदमी था। बस पीने वालों को तो मौके की तलाश थी। ये समझिए एडम भी अपनी बीवी की फोटो देखकर नजदीकी बार में जाकर देवदास बनने में लग गया। अगले दिन दिखाया जाता है कि मूवी में मैडम माया 2050 की हाईटेक टेक्नोलॉजी की मदद से 2022 में छिपे एडम को ढूंढ निकालती है, जिसके पते पर वो डाकिए के हाथों कोई चिट्ठी नहीं बल्कि भेजती है अपने सोल्जर्स को, ताकि वो वहां से एडम का डेथ सर्टिफिकेट लेकर आए। मगर उसकी उम्मीदों पर पानी तब फिरता है जब वहां एडम की बीवी लॉरा एंट्री मारती है और दोनों साथ मिलकर दुश्मनों के छक्के छुड़ा देते हैं और वहां से बचकर निकल जाते हैं। एक सेफ जगह पर पहुंचकर लॉरा एडम को माया की सारी कलाकारी बताती है, या फिर यूं कहें पूरी पिक्चर की हकीकत बताती है। दरअसल दोस्तों, माया टाइम ट्रेवल करके 2018 में आई थी, जहां उसने पास्ट के साथ छेड़खानी की थी ताकि उसे टाइम ट्रेवल और फ्यूचर का पूरा कंट्रोल मिल जाए। और जैसे ही लॉरा को इसका पता चला वो उसे नाकाम करने के लिए 2018 में पहुंच गई, जहां लॉरा को कई दफा मारने की कोशिश भी की गई, लेकिन वो खुद को बचाने में कामयाब रही। और लॉरा एडम को यह भी बताती है कि उसे दोबारा 2018 में जाना है ताकि वो टाइम मशीन को बनने से रोक सके, वरना सब कुछ उनके हाथ से निकल जाएगा। तभी माया के आदमी वहां फिर से दर्शन दे देते हैं और उनकी आपसी मुठभेड़ हो जाती है। लॉरा खुद को आगे करके एडम को भविष्य के भलाई के लिए 2018 में जाने को कहती है और खुद अकेले ही माया और उसके आदमियों से भिड़ जाती है, जहां बदकिस्मती से लॉरा की जान भी चली जाती है। वहीं माया को चकमा देकर एडी और एडम दोनों ही 2018 में पहुंच जाते हैं, जहां उन्हें उनके डैड लुइस एक क्लासरूम में लेक्चर देते मिलते हैं। वेल, लुइस अपने टू इन वन दोनों बेटों को पहचान लेता है और भरत मिलाप का सिलसिला क्लासरूम में ही शुरू हो जाता है। लुइस को समझते देर नहीं लगती कि ये दोनों टाइम ट्रेवल करके आए हैं, मगर उसे यकीन नहीं होता कि माया उसे भविष्य में धोखा देगी। वेल, बाप बेटों की नोकझोंक में जीत बाप की होती है और वो उनकी मदद करने से साफ इनकार कर देता है, क्योंकि दोस्तों लुइस को लगता है कि समय के साथ छेड़खानी करना मौत को बुलावा देने जितना आसान है। वहीं बेचारा एडी लुइस से लिपट कर इसलिए अफसोस में था कि आज से डेढ़ साल बाद वो इसी पिता को सिर्फ तस्वीरों में देख पाएगा, क्योंकि उसकी 2018 से पहले ही मृत्यु हो चुकी होगी। वहीं दोस्तों मैडम माया भी टाइम ट्रेवल करके 2018 के माया के पास पहुंच जाती है और दोनों लुइस और उसके बेटे एडम को मारने की रणनीति बनाने लगते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दोनों माया की कोई पहली मुलाकात नहीं है, बल्कि दिलचस्प बात तो ये है कि हमारी फ्यूचरिस्टिक मैडम माया अक्सर 2018 की माया से मिलने आया करती थी, उसे शेयर मार्केट से लेकर भविष्य के वर्तमान जानकारियां देती थी, जिससे दोनों करोड़पति बन सके। वाह क्या सीन चल रहा है, बिल्कुल जुड़वा पिक्चर की तरह, जहां बस फर्क इतना ही है कि वहां गुमशुदा हमशक्ल थे, यहाँ तो एक ही थाली के ये चट्टे बट्टे हैं। फ्यूचरिस्टिक माया 2018 की माया को लुइस और उसके छोटे बेटे को मारने को बोलती है, ताकि सारी फसाद यहीं पर खत्म हो सके। वहीं इस बवाल को जड़ से मिटाने के लिए दोनों एडम निकल चुके थे लुइस की लेबोरेटरी की ओर, जहां बाप की मना करने के बाद दोनों ने घी को उल्टी उंगली से निकालने का इरादा बना लिया था। लेकिन तभी वहां एक बार फिर से माया के आदमी आ धमकते हैं और लड़ाई शुरू हो जाती है। मगर इस बार मोर्चा संभाला था छोटे एडम यानी कि एडी ने, और बची कुछ ही कसर उनके डैड लुइस आकर पूरी कर देते हैं। माया के आदमियों को एक बार फिर से उनकी नानी याद दिलाने के बाद लुइस और उसके बेटे पहुंचते हैं टाइम ट्रेवल मशीन के बेसमेंट में, जहां पर इस शक्तिशाली मशीन का सारा का सारा अंचर पंचर फिक्स था। लुइस मशीन के सबसे जरूरी पार्ट ड्राइव को निकालकर एडम को सौंप देता है, जिसके बिना मशीन का चलना तो छोड़ो, उसका एक कांटा भी नहीं हिल सकता था। ऐसे में अचानक वहां दोनों माया भी आ जाती है, पर लुइस और माया में विवाद शुरू हो जाता है। लेकिन मैडम माया कहाँ हार मारने वाली थी, वो एडम से ड्राइव मांगती है, जिसके मना करने पर एडी को मारने की धमकी देती है, मगर एडी उसको चकमा देकर भाग निकलता है और गोली जाकर लेबोरेटरी की सील पर लग जाती है, जिससे वहां इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एक्सीलेटर ऑन हो जाता है और सारी लोहे वाली चीजें चुंबक की तरह उसी ओर खींची चली जाती है। यहाँ तक कि रोबोट भी उस पर जाकर चिपकने लगते हैं। क्या दोस्त और क्या दुश्मन, लोहे से ताल्लुक रखने वाली हर चीज हवा में उड़कर ऐसे उस मशीन से लिपट रही होती है मानो उनका जन्मों जन्मों से कोई नाता हो। लुइस इसे बंद करने की कोशिश करता है, लेकिन उल्टा उसकी स्पीड और तेज हो जाती है, जिसका फायदा उठाने के लिए दोनों माया सामने आकर लुइस के ऊपर गन तान देती हैं। ड्राइव न मिलने की आखिरी नाकाम कोशिश के बाद फ्यूचरिस्टिक माया लुइस पर फायर करती है, मगर बदकिस्मती से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पावर के चलते गोली टर्न करके 2018 की माया को लग जाती है, जिससे दोनों ही माया का खेल यहीं खत्म हो जाता है और वो जगह भी पूरी तरह नष्ट हो जाती है। कोई बचता है तो लुइस और उसके बेटों की जोड़ियां। वेल, अब पिक्चर अपने आखिरी पड़ाव पर आ जाती है, जहां गेम खेलते खेलते वो सब पहुंच जाते हैं अपनी ही दुनिया में। और अब इस इंसिडेंट के बाद 2018 वाला एडी समझदार हो चुका था, वो अपनी माँ से बेहद प्यार करने लगता है। वहीं पिक्चर की अमेजिंग बात यह होती है कि 2050 वाले लॉरा भी अब जिंदा थी, जो एडम के साथ बेहद सुकून के पल बिता रही थी। और यहीं पर पिक्चर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आपको भविष्य की ये मजेदार कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शुक्रिया।